इस लेक्चर के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि वो कौन-कौन से स्टेप्स हैं जो Machine Learning मॉडल को स्टार्ट से लेके एंड तक, जब आपकी एक ai ऐप बनती है वहाँ तक डिप्लॉय करने के, अ, जब काम चल रहा होता है उस प्रोसेस के अंदर आते हैं। और वो सारे स्टेप्स पहले हम एनलिस्ट करेंगे और इन स्टेप्स को फिर बारी-बारी हम इस पूरे कोर्स के अंदर देखने वाले हैं और बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट करके हम एट the end तक जाने वाले हैं Machine Learning को सीखने के लिए। जो लैंग्वेज हम यूज़ करेंगे इस कोर्स में वो है python। Python के ऊपर हम साइकिट लर्न, टेंसरफ्लो, पाईटॉर्च और इस तरह की और लाइब्रेरीज को यूज़ करेंगे और इंशाल्लाह आपको मैं रियल लाइफ एग्जांपल के साथ समझाने वाला हूँ Machine Learning के स्टेप्स। लेकिन पहले एनलिस्ट करते हैं। मैं स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ, ये स्क्रीन आपके सामने आ रही होगी। सो, सबसे पहला काम जब आपने Machine Learning के अंदर आना है तो Machine Learning के अंदर आते वक्त आपके पास जो पहला काम होता है वो होना चाहिए कि डिफाइन द प्रॉब्लम। डिफाइन करें आप, डिफाइन द प्रॉब्लम। प्रॉब्लम को देखें कि प्रॉब्लम क्या है, जिसके ऊपर आपने काम करना है वो कौन सी ऐसी चीज़ है जो आपके Machine Learning के प्रॉब्लम के अंदर आती है। से फॉर एग्जांपल, जैसे ही हम कोई भी चीज़ को स्टार्ट से एंड तक कोई चीज़ बनाने के लिए जाते हैं तो हमारा एम होता है और उस एम पे रहते हुए हम कोई काम करते हैं। मैं एक मिसाल देता हूँ, अगर मैं एक artificial intelligence या Machine Learning बेस्ड ऐप बनाने चाहता हूँ, ai की ऐप बनाना चाहता हूँ, और उस ai की ऐप में मैं ये चाहता हूँ कि जो डॉक्टर्स हैं उनकी हैंड राइटिंग जो इस तरीके से उन्होंने लिखी होती है, उस हैंड राइटिंग को वो ai ऐप अंडरस्टैंड करे, ठीक है, और वो हमें एक इंग्लिश के अंदर बता दे कि इस ai की ऐप के अंदर जब आप कोई भी एक तस्वीर अपलोड करें तो वो आपको ये वाला इंग्लिश के अंदर बता दे कि जो डॉक्टर साहब ने लिखा है वो क्या लिखा हुआ है। सो ये अगर मेरा एम क्लियर होगा तो मैं उसी की बेस पे अपनी प्रॉब्लम जो है उसे डिफाइन कर सकता हूँ। मतलब प्रॉब्लम ये है हमारे पास कि जब भी आप ai की ऐप कोई बिल्ड करना चाहेंगे आपको पता होना चाहिए कि ये कर क्यों रहे हैं। तो सबसे पहला काम होता है आपने ai की ऐप को बिल्ड करने से भी पहले अपनी प्रॉब्लम को डिफाइन करना। आपकी प्रॉब्लम डिफाइन होगी, जब प्रॉब्लम डिफाइन हो जाएगी फिर आप क्या करेंगे, सेकंड स्टेप पे आप करेंगे डेटा कलेक्शन, क्योंकि कोई भी Machine Learning टास्क डेटा के बगैर काम नहीं करता, ठीक है। सो दूसरा स्टेप होगा आपका डेटा कलेक्शन। जैसे आप डेटा को कलेक्ट करेंगे तो आप उसको अच्छे तरीके से डिफाइन कर पाएंगे कि जो अब हम काम करने वाले हैं उसमें डेटा क्यों ज़रूरी है, ठीक है। और डेटा अक्सर औक़ात जब भी आप कलेक्ट कर रहे होते हैं आपके सामने कुछ ऑप्शंस होती हैं डेटा की एरर्स को रिमूव करने के लिए, क्वालिटी ऑफ डेटा को मेंटेन करने के लिए, and there are many other things जो डेटा को कलेक्ट करने के लिए ज़रूरी हैं, जो हमने स्टैटिस्टिक्स के पूरे चैप्टर के अंदर देख ली हुई हैं। और ये स्टैटिस्टिक्स की हमारी जो बुक, अ, पब्लिश हुई है उसके ऊपर भी आप जाके देख सकते हैं, ए बी सी ऑफ स्टैटिस्टिक्स के अंदर, A B C of statistics for data science and machine learning, उस बुक के अंदर आप ये सारी की सारी चीज़ें देख सकते हैं, ठीक है। कौन-कौन सी चीज़ें जो अभी मैंने आपको बताई हैं कि किस तरीके से आप बेहतरीन तरीके से आप डेटा कलेक्ट कर सकते हैं और डेटा को मेजर करते वक्त आपने कौन-कौन सी चीज़ों का ख्याल रखना है।
और इसका मतलब ये हुआ कि जब आपने डेटा कलेक्ट करना है तो आपको कुछ चीज़ों का पता होना चाहिए। वो कुछ चीज़ें कौन सी हैं? वो चीज़ें हैं जनाबे वाला कि आप किस तरीके से डेटा की बेस्ट प्रैक्टिसेस को फॉलो करते हैं और डेटा जब आपके सामने आता है तो आप उसको हैंडल कैसे करते हैं। ठीक है, जिस बुक का मैं नाम ले रहा हूँ यहाँ पे अगर आप जाएँ तो codanics डॉट कॉम की वेबसाइट पे जाने के बाद ये बुक्स का इधर आपके पास एक ड्रॉप डाउन मेन्यू आ रहा होगा, आपने एबीसी ऑफ स्टैटिस्टिक्स पे क्लिक करना है, ये एबीसी ऑफ स्टैटिस्टिक्स की पूरी की पूरी बुक आपके सामने इस तरीके से ओपन हो जाएगी। ठीक है, और इस बुक के ऊपर आप जाके यहाँ पे देख सकते हैं कि स्टैटिस्टिक्स का data science में क्या रोल है, मेजरमेंट क्या होती है, डेटा कलेक्शन क्या होती है। तो डेटा कलेक्शन के थ्रू आप देख सकते हैं कि कौन-कौन सी टेक्निक्स हैं जिनके थ्रू हम डेटा को कलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, और ये पूरी की पूरी बुक जो है टोटली फ्री में ऑनलाइन अवेलेबल है। मैं दोबारा से आपको दिखा देता हूँ। बुक्स पे आपने यहाँ पे जाना है, यहाँ पे एबीसी ऑफ स्टैटिस्टिक्स पे क्लिक करना है, आपके सामने ये बुक ओपन हो जाएगी। और इस बुक के अंदर बड़ी रोमन urdu के अंदर मैंने सब कुछ लिखा हुआ है और आप इसको डिफरेंट एग्जाम्पल्स के साथ समझ सकते हैं। रिलायबिलिटी क्या होती है, ट्रायंगुलेशन क्या होती है, ट्रू एंड एरर स्कोर क्या होते हैं, एरर्स क्या होती हैं, पॉपुलेशन से सैंपल से डेटा कैसे लेना है, डेटा जब कलेक्ट करना है कौन कौन सी चीज़ों को देखना है, so on and so forth. तो ये सारी की सारी चीज़ें जब आप देखेंगे, समझेंगे डेटा कलेक्शन को, तो फिर आप आगे जा सकेंगे। ऑब्वियसली प्रॉब्लम ज़रूरी है, हाइपोथेसिस ज़रूरी है, आपका एम ज़रूरी है, फिर आप डेटा कलेक्ट करते हैं। अच्छा, या तो आप डेटा कलेक्ट करते हैं या आप डेटा अवेलेबल होता है डेटा गैदर भी करते हैं, डेटा गैदरिंग भी बोलते हैं उसे। यानी कि ऑलरेडी काफ़ी लोगों ने इस पे काम किया है, आप ऑनलाइन सेकेंडरी डेटा पे काम कर लें, सेकेंडरी डेटा पे आप प्राइमरी डेटा पे काम ना करें, आप सेकेंडरी डेटा पे कर लें। तो जब आप सेकेंडरी डेटा पे काम कर रहे होते हैं तो आपके सामने कुछ वजूहात होती हैं सेकेंडरी डेटा पे काम करने की कि आपके पास रिसोर्सेज नहीं है, आप फ्री में काम करना चाहते हैं। तो सेकेंडरी डेटा ऐसा डेटा होता है जो किसी का डेटा होता है। सो डेटा कलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। जितनी क्वालिटी डेटा की अच्छी होगी उतना मॉडल अच्छा होगा, जितना डेटा साफ सुथरा होगा उतना मॉडल अच्छा होगा। ये हमें लाता है अपने तीसरे पॉइंट पे Machine Learning के। तीसरा पॉइंट होता है data pre processing. Pre processing data pre processing जो होती है ये बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है और एक Machine Learning इंजीनियर अपने टाइम का 80% सिर्फ और सिर्फ इस पे लगाता है और 20% जो है वो मॉडल डेवलपमेंट पे लगाता है। ये मॉडल बनाने पे लगाता है, यानी कि आने वाले स्टेप्स के ऊपर 20% टाइम, लेकिन 80% टाइम एक Machine Learning इंजीनियर का 80% of the time data pre processing पे चलता है। प्री प्रोसेसिंग क्या होती है? आपके पास डेटा आ गया, रॉ डेटा आया आपके पास, रॉ डेटा आया, रॉ डेटा, आपने डेटा को अच्छे से एक्सप्लोर किया, एक्सप्लोर किया, एक्सप्लोर करने के बाद आप उस डेटा को अच्छे से समझ गए, फिर आपको पता चला कि इस डेटा में एनॉमलीज हैं, ठीक है, इस डेटा में एनॉमलीज कह लें आप, आउटलायर्स हैं, आउटलायर्स हैं। फिर इस डेटा के अंदर से फॉर एग्जांपल आपके पास मिसिंग वैल्यूज़ हैं, ठीक है, मिसिंग वैल्यूज़ या नल वैल्यूज़ हैं। फिर आपके पास इसी डेटा के अंदर से फॉर एग्जांपल कोई वेरिएबल्स ऐसे हैं जो आपने इंजीनियर करने हैं, मतलब नए वेरिएबल्स बनाने हैं, ठीक है, इसको फीचर इंजीनियरिंग भी बोलते हैं। खैर, तो आप डेटा को करते हैं एक्सप्लोर, और डेटा को एक्सप्लोर करने के बाद आप डेटा को करते हैं रैंगल या साफ। इसके लफ्ज़ के स्पेलिंग होते हैं रैंगलिंग। डेटा रैंगलिंग आप करते हैं या डेटा को टाइडी अप करना या डेटा को इस काबिल बनाना कि वो एक Machine Learning एल्गोरिथम में चल सके। यानी कि हमने डेटा को इतना साफ सुथरा कर लेना है कि इस डेटा को जब हम Machine Learning मॉडल में डालें तो Machine Learning मॉडल एक अच्छे पैटर्न जो है वो कंसिडर करे। आप कल वाली डेफिनेशन याद करें कि हम डेटा देते हैं किसी भी एक मशीन को, मशीन उस पर करती है लर्निंग प्रोसेसर प्रोसीजर, फिर वो हमें बताती है पैटर्न की बेस पे रिकमेंडेशन या डिसीजन। अब आप खुद सोचें कि अगर हमारा डेटा ही ख़राब होगा तो मशीन भी गलत सीखेगी, मशीन भी गलत सीखेगी तो आपका डिसीजन भी गलत होगा। इसकी मिसाल बड़ी साफ और आला किस्म की मैं आप देने लगा हूँ। अगर आप बच्चों को अच्छी बातें सिखाएंगे तो बच्चे अच्छे तरीके से ही बोलेंगे, ठीक है। से फॉर एग्जांपल आप किसी बच्चे को आप, हम, इस तरीके से आप और आप और तमीज़ के दायरे में रह के बात करना सिखाते हो तो वो बच्चे तमीज़ के दायरे में रहते हैं। और अक्सर औकात अगर आप बच्चों के सामने अब्यूजिव लैंग्वेजेस यूज़ कर लें, ख़ासतौर पे पंजाबी घरों में तो बहुत होता है, बाकी घरों में भी होता है, तो बच्चे उसको फ़ौरन पिक करते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि वो जो थोड़ी सी अनोमली आई है ट्रेनिंग के अंदर उन बच्चों की, वो क्या करेगी, उनके पूरे के पूरे लर्निंग प्रोसेस को चेंज कर देंगी। और यही वजह होती है कि अगर आप घर में अपना माहौल urdu वाला रखते हैं तो बच्चे urdu बोलते हैं, पंजाबी रखते हैं बच्चे पंजाबी बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं तो बच्चे भी इंग्लिश बोलते हैं। सो ये लर्निंग प्रोसीजर होता है, जो डेटा है वो है। फॉर एग्जांपल अगर आपके डेटा में ही खराबी है, यानी कि आप बच्चों के सामने गाली गलौज कर रहे हैं, गालम गलौज करते करते बच्चे भी वही सीख जाएंगे। आप एक दूसरे को मारते हैं, मार कुटाई करते हैं या ऊंची आवाज़ में एक दूसरे से बात करते हैं, बच्चे भी वही सीख जाएंगे। यही प्रोसीजर होता है मशीन्स का। अब हम चलते हैं अपनी नोटबुक पे अगेन। अगर हमारे डेटा में कोई ख़राबी होगी, वो ख़राबी हमारे मॉडल में भी आ जाएगी और वही ख़राबी हमारे डिसीजन में भी आ जाएगी। अब आप इसकी एग्जाम्पल ऐसे समझें कि जो हम ऐप बनाने जा रहे थे, उसका डेटा हमने जो दिया उसे वो डेटा ही ख़राब था, यानी कि डॉक्टर ने पैरासीटामोल लिखी है इस तरीके से करके, ठीक है, और हम उसको क्या समझ रहे हैं, कुछ और ही समझ रहे हैं, ठीक है, वो उसको हम पोगासिटामोल समझ रहे हैं, I am just making up some example, ठीक है, पोगासिटामोल समझ रहे हैं, ठीक है। सो पैरासीटामोल और पोगासिटामोल ये दो डिफरेंट टैबलेट्स हो सकती हैं, और अगर हम डेटा के ऊपर जब पैरासीटामोल लिखा है पोगासिटामोल लिख के दे देते हैं, ऐप ने पोगासिटामोल कहना है, और ऐप ने जब हमें डिसीजन देना है डेटा के बेस पे, हमें तो पता चल जाना है कि यार पोगासिटामोल तो कोई मेडिसिन है ही नहीं है, इसका मतलब हमारी ऐप ने गलत हमें बताया। तो डेटा जितना साफ सुथरा अच्छा होगा उतना आपकी ऐप भी डिसीजन अच्छा लेगी और आपका रिजल्ट फाइनली अच्छा आएगा। This is very important whenever you are dealing with the data. और अगर आप डेटा कलेक्शन के अंदर, डेटा की प्री प्रोसेसिंग के अंदर अच्छा खासा टाइम नहीं लगाते, तब आपको बहुत ज़्यादा दुश्वारी होने वाली है। यही वो पॉइंट है जहां पे आप डेटा को एक्सप्लोर भी करते हैं किसी भी Machine Learning मॉडल से पहले, और इसी को हम ईडीए भी बोलते हैं। डाटा रैंगलिंग और ईडीए ये साथ साथ चलते हैं, ठीक है। ईडीए आपने पहले भी किया है, लेकिन अब हम क्या करेंगे, हम Machine Learning मॉडल को मद्देनज़र रखते हुए ईडीए करेंगे, ठीक है। और ईडीए के अंदर डाटा रैंगलिंग भी शामिल करेंगे कि जो हमारे पास एनॉमलीज हैं डेटा के अंदर उसको भी हम अच्छे तरीके से रिजॉल्व करें। तो ये आ गया जनाब डेटा प्री प्रोसेसिंग, प्री प्रोसेसिंग का स्टेप। हमारे पास तीन स्टेप हो गए। पहला था हमारे पास जी define the problem, number one is define the problem, number two is data collection and number three is data pre processing. अब चौथा स्टेप जो है हमारा, जब एक डेटा तैयार हो जाता है, नंबर फोर पे हमारे पास आता है, आप एक मॉडल को चूज करते हैं based on the data. Choose a model. ये मॉडल वही चीज़ है जो कल मैं आपको बता रहा था, डिफरेंट नेम्स बता के, सुपरवाइज्ड, अनसुपरवाइज्ड और रीइंफोर्समेंट के अंदर कि के नियरेस्ट नेबर एक मॉडल है, ठीक है, लीनियर रिग्रेशन एक मॉडल है, ठीक हो गया। और जो मॉडल आप चूज़ करते हैं वो कई किस्मों के मॉडल ऑलरेडी बने हुए हैं जो साइंटिस्ट ने बनाए हुए हैं। आप एक स्पेसिफिक मॉडल को चूज़ करते हैं और उस स्पेसिफिक मॉडल को चूज़ करने में सबसे पहले तो आपको ये देखना है जो चीज़ आप प्रिडिक्ट करने वाले हैं उसकी डेटा टाइप क्या है। फॉर एग्जाम्पल मैं प्रिडिक्ट करना चाह रहा हूं एक मेल है या फीमेल है। मैं अगर अपने डेटा में से ये दो चीज़ें प्रिडिक्ट करने वाला हूँ, मेल या फीमेल, मतलब मैं कोई इनपुट दूंगा उसकी बेस पे मैं फाइनली प्रिडिक्ट करना चाह रहा हूँ कि मेल है या फीमेल है, कोई एक चीज़, ठीक है। सो उसकी डेटा टाइप की जो फाइनल हमारे पास आउटपुट है, अगर वो कैटेगोरिकल है, कैटेगोरिकल, अगर कैटेगोरिकल डेटा टाइप है तो इसको हम बोलते हैं क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम, क्लासिफिकेशन, ठीक है। और अगर ये मैं कोई प्रिडिक्ट करूं, से फॉर एग्जांपल मैं कहता हूं प्राइस ऑफ अ मोबाइल, अगर मैं ये वाली चीज़ प्रिडिक्ट करना चाहूं, यानी कि हमारा फाइनल गोल हो price of a mobile predict करना, तो इस चीज़ को हम बोलते हैं, ये न्यूमेरिक डेटा में आएगी, से फॉर एग्जांपल 450 डॉलर आ गई प्राइस, तो ये न्यूमेरिक डेटा है। न्यूमेरिक डेटा जब होगा तो इसको बोलते हैं रिग्रेशन, ये रिग्रेशन की प्रॉब्लम है। सो, हमारे पास रिग्रेशन और क्लासिफिकेशन के एल्गोरिथम सेपरेट होते हैं, इसके सेपरेट एल्गोरिथम है और क्लासिफिकेशन के सेपरेट हैं। सो, हमारे पास दो कैटेगरीज हो गई हैं, regression algorithms number A regression, and number two या बी से कर लेते हैं, इसको बोलते हैं क्लासिफिकेशन। ठीक हो गया, क्लासिफिकेशन। अब रिग्रेशन पे जाना है या क्लासिफिकेशन पे जाना है, it depends on the first question जो आपने पहला बनाया था, ठीक है। अब इसके अलावा रिग्रेशन की प्रॉब्लम और क्लासिफिकेशन की प्रॉब्लम के अलावा और भी टाइप की प्रॉब्लम है। ये तो तब है ना जब आपको पता है आपने प्रिडिक्ट क्या करना है फ्यूचर में और लेबल्स भी आप देते हैं। एक और होती है, उसको बोलते हैं क्लस्टरिंग, यानी कि आप डेटा को सिर्फ क्लस्टर करके उसके ग्रुप बनाना चाहते हैं, तो तीसरी आपके पास हो जाएगी क्लस्टरिंग की प्रॉब्लम, ठीक है। तो ये लेटर ऑन अनसुपरवाइज्ड में आएगा, but for now we will focus on these two problems जिसको हम रिग्रेशन एंड क्लासिफिकेशन बोलते हैं, रिग्रेशन एंड क्लासिफिकेशन। तो ये दो मेन प्रॉब्लम्स हैं जिसके बारे में आपको इल्म होना ज़रूरी है, रिग्रेशन क्या होती है और क्लासिफिकेशन क्या होती है, ठीक है, क्लासिफिकेशन, ठीक हो गया। इसके बेस पे आप फिर रिग्रेशन के एल्गोरिथम सेपरेट हैं और क्लासिफिकेशन के सेपरेट हैं, ठीक हो गया। और ज़ाहिर बात है आपको ये तो मद्देनज़र रखना है कि आपकी सुपरवाइज लर्निंग अनसुपरवाइज्ड है कौन सी है, लेकिन जब हम सुपरवाइज ज़्यादातर लर्निंग होती है तो रिग्रेशन और क्लासिफिकेशन के एल्गोरिथम्स को हम देखते हैं, उसकी बेस पे हम मॉडल चूज़ करते हैं, ठीक है। फिर पांचवा नंबर होता है splitting the data, splitting the data. हम क्या करते हैं, डेटा को स्प्लिट करते हैं। कैसे स्प्लिट करते हैं? डेटा की पहले दो टाइप्स होती हैं। पहले तो मैं आपको बता दूं, Machine Learning में दो चीज़ें मद्देनज़र रखनी है। एक होता है आपका एक्स और एक होता है आपका वाई। एक्स वो चीज़ है जो प्रिडिक्ट करेगा वाई को, ठीक है, यानी कि एक्स आपका इंडिपेंडेंट होता है, इंडिपेंडेंट यूजुअली, ठीक है, और एक्स के एक्स जो होता है वो एक वेरिएबल भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं और ढेरों भी हो सकते हैं। यानी कि एक्स आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स होते हैं, इसकी बेस पे वाई को प्रेडिक्ट करते हैं। तो अगर आपका ये इंडिपेंडेंट है तो ये होगा डिपेंडेंट, डिपेंडेंट, ठीक है। पहली चीज तो ये एक्स और वाई। इंडिपेंडेंट वेरिएबल को हम प्रिडिक्टर्स भी बोलते हैं, प्रिडिक्टर। अगर एक होगा तो प्रिडिक्टर, अगर ज्यादा होंगे तो प्रिडिक्टर्स, ठीक है। और इसको हम क्या बोलते हैं, क्योंकि ये हमारे पास प्रिडिक्ट करने के बाद चीज़ें फाइनल में आती हैं, इसको हम लेबल भी बोल सकते हैं या हम इसे आउटपुट भी बोलते हैं, ठीक है। तो तीसरी चीज़ होती है इनपुट और ये होगी हमारे पास आउटपुट, ठीक है। इसका एक और नाम भी है, इसको बोलते हैं फीचर, फीचर्स, फीचर या फीचर्स, और इसको बोलते हैं लेबल, ठीक है। इसी तरीके से एक्स और वाई के कई नाम हैं, यानी कि आपने ये वाला डेटा दिया सारे का सारा और इसकी बेस पे आप वाई का डेटा भी दे देते हैं और फिर एक अननोन को प्रेडिक्ट करते हैं। अब होता क्या है, जब आपके पास एक्स और वाई है, यानी कि मेरे पास एक्स है, ये एक्स है जी मेरे पास, ठीक है, और ये है यहाँ पे वाई। जब मैं एक्स बड़ा होगा कैपिटल और वाई हमेशा स्मॉल लिखा जाएगा, ठीक है, जब भी हम डोनेट करें, डिनोट करेंगे इसको machine learning के अंदर। अब एक्स जो है, हम क्या करते हैं, हम एक्स का कुछ हिस्सा रख लेते हैं और वाई का भी कुछ हिस्सा रख लेते हैं। यानी कि अगर ये टोटल 100 वैल्यूज़ हैं, ये टोटल 100 वैल्यूज़ हैं एक्स और वाई की, हम क्या करेंगे, इस 100 में से 80 रख लेंगे टेस्ट के लिए और ट्रेन के लिए, और 20 रख लेंगे टेस्ट के लिए। यानी कि जब हम मॉडल ट्रेन करेंगे, हम डेटा को दो हिस्सों में स्प्लिट करते हैं, ठीक है। एक होता है आपका ट्रेनिंग डेटा, इसको बोलते हैं ट्रेनिंग, और एक होता है आपका testing data. Training data usually 80% होता है, टेस्टिंग 20% होता है। ये 5-10% ऊपर नीचे भी हो सकती हैं वैल्यूज, बट फॉर नाउ 80 और 20 हो गया। हम क्या करेंगे, हम Machine Learning मॉडल को इस वैल्यू के ऊपर, इन लेबल्स के ऊपर सुपरवाइज्ड में ट्रेन करेंगे, यानी कि ये देंगे ट्रेनिंग। फिर हम ये वाला 20% डेटा सिर्फ यही मॉडल को देंगे, मॉडल को कहेंगे प्रिडिक्ट करो। जब मॉडल प्रिडिक्ट करेगा तो हमारे पास डेटा एक और आ जाएगा। फिर जो हमारे पास नॉन डेटा है, इसी डेटा की आउटपुट का इसके साथ उसे कंपेयर कर लेंगे कि ये कितना बराबर बराबर है। से फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर मैं डेटा लिखूं ए बी सी और यहाँ पे लिखता हूँ डी, ठीक है। अब यहाँ पे ए का वैल्यू आती है दो, बी की वैल्यू है चार, सी की वैल्यू है छः, ठीक है, और डी की वैल्यू हमें हमें पता है कि आठ है। हमने ए बी सी की वैल्यू दी और ट्रेन कर लिया मॉडल दो चार छः दे के, ठीक है। फिर इसके बाद हमने क्या किया, हमने डी का पूछा कि हाँ भाई मॉडल तुम्हें सारा पता चल गया, अब डी की वैल्यू बताया। मॉडल सोचता रहा, सोचता रहा, सोचता रहा। अब मॉडल अगर हमें ये बताए कि इसकी वैल्यू है आठ, तो हमें भी पता है कि इसकी वैल्यू आठ है। इसका मतलब है कि मॉडल जो है हमारा हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट है, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेटली इसने हमें बताया, ठीक है। इसको बोलते हैं machine learning testing and training data की बेस पे मॉडल को चेक करना। और ये टेस्टिंग डेटा का मतलब ही ये है कि हम चेक करते हैं मॉडल को कि कितना अच्छा परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। अगर ये आठ की बजाय सात बताता तो ये आठ से थोड़ा सा दूर था। फिर हमारे पास कुछ पॉइंट्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं मैट्रिक्स, उनकी बेस पे हम जज करते हैं कि ये ओरिजिनल से कितना दूर है। से फॉर एग्जांपल आर स्क्वायर है, आर एम एस सी है, फिर हमारे पास मीन स्क्वायर्ड एरर है, there are many other metrics. और ये हमें बताते हैं कि ओरिजिनल वैल्यू से आपकी प्रिडिक्टेड वैल्यू कितनी दूर है, प्रिडिक्टेड ओरिजिनल से आपके पास कितनी दूर है। सो, हम क्या करते हैं इस बेस पे कि हमें पता चले कि मॉडल कैसा परफॉर्म कर रहा है, डेटा को ट्रेनिंग और टेस्टिंग में स्प्लिट करते हैं एटी ट्वेंटी की रेशो में। इसी वजह से ये पांचवा स्टेप हमारा होता है स्प्लिटिंग द डेटा. 80-20 रेशो भी इसकी हो सकती है, 80 ट्रेनिंग और 20 टेस्टिंग, या 75-25 भी हो सकती है, ठीक है, और ये 70-30 भी हो सकती है। इट डिपेंड्स ऑन यू, ठीक है। और ये क्या करेगा मॉडल फिर रैंडमली पूरे डेटा में से कुछ पॉइंट्स चूज करके उसकी बेस पे आपको बताएगा कि डेटा किस तरीके से आगे मूव कर रहा है। So this is how you can actually have an idea about the points. पहला हमारा था डिफाइन द प्रॉब्लम, दूसरा डेटा कलेक्शन, डेटा की फिर प्री प्रोसेसिंग, फिर आपके पास अगली चीज़ आती है जनाबे वाला एक्सप्लोरिंग द डेटा के बाद चूजिंग अ मॉडल। हमने मॉडल चूज कर लिया, मॉडल चूज करने के बाद हमने क्या किया, स्प्लिट किया डेटा को। पांचवा स्टेप हो गया splitting the data into training and testing data. यहां तक आपको क्लियर हो गया। फिर हमारे पास ये जो मैंने आपको पॉइंट बताया है कि हमारे पास कुछ मैट्रिक्स आते हैं, यही हमारा छठा पॉइंट है, which is called evaluating the model. Evaluating, evaluating the model, evalu, evaluating The model, ठीक है। यानी कि ट्रेनिंग टेस्टिंग की बेस पे जब आप एक मॉडल रन करते हैं तो आपके पास कुछ मैट्रिक्स आते हैं, इनको बोल, बोलते हैं metrics to check the machine learning prediction. इनको आप जब यूज़ करते हैं तो आप इवैल्यूएट करते हैं कि मॉडल आपके पास किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है। ये क्यों ज़रूरी है? ये इस वजह से ज़रूरी है, आपने से फॉर एग्जांपल तीन मॉडल चूज़ किए हैं, मॉडल ए, मॉडल बी और मॉडल सी, क्योंकि ये तीनों के तीनों मॉडल रिसर्च के अंदर या लोगों ने अच्छे तरीके से यूज़ किए हुए हैं। अब आप क्या करेंगे, एक मैट्रिक चूज़ करेंगे, आर स्क्वायर जैसे हो गया, इसकी वैल्यू देखेंगे आर स्क्वायर की कितनी है। अगर से फॉर एग्जांपल ये पॉइंट सिक्स आ रही है, अगले की पॉइंट सेवन आ रही है, अगले की पॉइंट सेवन फाइव आ रही है, तो आप इस मैट्रिक की बेस पे चेक कर लेंगे कि ए बी सी में से कौन सा मॉडल बेस्ट काम कर रहा है, ठीक है। और इसी तरीके से अगर आप मीन स्क्वायर्ड एरर, दूसरा हमारे पास जो मैट्रिक्स है, ये मैं आपको अच्छे से पढ़ाऊंगा, अभी सिर्फ सुन लें। ये अगर एक इशारिया दो दो, ज़ीरो इशारिया नौ, ज़ीरो इशारिया ज़ीरो ज़ीरो वन, अगर ये सबसे कम वैल्यू आ रही है तो हम इसकी बेस पे चेक कर लेंगे कि मॉडल कौन सा बेस्ट है। और ज़रूरी नहीं होता कि हमेशा इनकी वैल्यू ज़्यादा ही हो, कभी ज़्यादा कभी कम, बट मेहनत हर दम हर चीज़ मिज़ान में अच्छी लगती है। तो इस वजह से हमें ये हर चीज़, मिज़ान का मतलब ये है कि वो जो एक तनासुब है हर चीज़ का वो अच्छा लगता है, यानी कि हमें पता होना चाहिए कि आर स्क्वायर की वैल्यू ज़्यादा होने से सही होता है काम या कम होने से। ये मैं सब कुछ आपको पढ़ाने वाला हूँ। बताने का मकसद ये है कि हम यहाँ पे एवेल्यूएट करते हैं मॉडल को। और मॉडल एवेल्यूएशन क्यों ज़रूरी है, इसका मतलब ये नहीं कि हमने machine learning मॉडल उठाया, डेटा पे लगाया और बात ख़त्म। ना ना ना, हम मॉडल की एक्यूरेसी चेक करते हैं, हम मॉडल को मापते हैं, मेजर करते हैं कितना अच्छा परफॉर्म कर रहा है, कितना गलत परफॉर्म कर रहा है। सेम वही चीज़ आप बच्चों को पूरा साल पढ़ाते हैं स्कूलों में, पढ़ाने के बाद फिर आपके टेस्ट होते हैं जो चेक करते हैं कि आप कितना अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। तो ये वही टेस्ट हैं जो हम मॉडल के ऊपर लगा रहे हैं। कुछ क्वेश्चन पढ़ा देते हैं, कुछ रख लेते हैं और फिर उनको वो सिलेबस के अंदर वो क्वेश्चन जो है वो हम एक्सरसाइजेज के तौर पे पेपर्स के अंदर पूछ लेते हैं। अब आगे चलते हैं, ये हमारा था जी छठा स्टेप, एवेल्युएट द मॉडल। फिर हम क्या करते हैं, अब होता यह है कि कुछ मॉडल्स की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं आती, ठीक है। मतलब अगर परफॉर्मेंस किसी चीज़ की अच्छी ना हो तो हम क्या करते हैं, अक्सर औकात अगर कोई बच्चे अच्छा परफॉर्म ना ना कर रहे हों तो वो पेरेंट टीचर मीटिंग करके बच्चों को बुला लेते हैं कि आओ, पेरेंट्स को बुला लेते हैं कि आप आएँ स्कूल के अंदर, आपका बच्चा अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा, उसे पता नहीं क्या होगा, वो पढ़ नहीं रहा। तो वो क्या करते हैं, वो आपके वहाँ से ट्यूनिंग करवाते हैं बच्चों की जहाँ से पता है कि पीछे से दबाव पड़ेगा तो फिर ये पढ़ेंगे। इसी को हम बोलते हैं हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग। मॉडल की ट्यूनिंग के लिए आप हाइपर पैरामीटर्स को यूज़ करते हैं। और नंबर सेवन स्टेप पे यही चीज़ आती है कि अगर परफॉर्म अच्छा नहीं कर रहा मॉडल तो दोबारा वापस जाएं और मॉडल को ट्यून करें, हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग। सो आप हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग करते हैं मॉडल्स की, जिससे क्या होता है कि आपका मॉडल अच्छा परफॉर्म करने लग जाता है, ठीक है, अच्छा परफॉर्म करेगा। और अगर आपका मॉडल अच्छा परफॉर्म करने लग जाता है, इसका मतलब ये हुआ कि आप ए मॉडल को भी अच्छा कर सकते हैं एज़ कंपेयर टू सी, अगर आप ए की ट्यूनिंग अच्छे से कर लें, ठीक है। So tuned A model can perform better than untuned C model, ठीक है। सो हर मॉडल अच्छा परफॉर्म करने की सलाहियत रखता है अगर आपको मॉडल का बैकग्राउंड पता हो, आप मॉडल को इन डेप्थ समझते हों, यानी कि इन डेप्थ समझते हो। मॉडल क्या है? इक्वेशंस, जो मैंने कल वाले लेक्चर में आपको बताई थी। फॉर एग्जांपल एक मेरे पास मॉडल है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं करता हूँ A is equal to M X plus B, ठीक है। ये सिंपल सा एक मॉडल है, सही है। अब इस मॉडल को अगर आप समझते हैं कि ए क्या है, एम क्या है, एक्स क्या है, बी क्या है, अगर आप इस तरीके से इन सभी को समझते हो then actually you can have an idea कि अगर हम ए को थोड़ा सा ट्वीक कर लें, एम को थोड़ा सा ट्वीक कर लें, एक्स को कर लें, बी को कर लें, तो हमारा मॉडल अच्छा परफॉर्म कर सकता है। इसका मतलब है आप मॉडल की थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट को आपको समझना ज़रूरी है। अगर आप थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट नहीं समझेंगे तो प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर आपका मॉडल अच्छे से परफॉर्म नहीं करेगा, ठीक है जी। यहाँ तक क्लियर हो गया? ओके। एक और चीज़ हो सकती है मॉडल की एक्यूरेसी बेहतर करने के लिए हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग के अलावा, वो ये हो सकती है आप नंबर एट पे आप जो ट्रेनिंग और टेस्टिंग डेटा दे रहे हैं ना, ट्रेनिंग एंड टेस्टिंग डेटा, आप उस डेटा को ये ना करें कि आपने ऊपर से अस्सी रख लिया और नीचे वाला बीस जो है वो टेस्टिंग के लिए रख लिया, ऊपर वाला अस्सी नीचे वाला बीस। आप ऐसा करें, इसी डेटा के पांच हिस्से करें, पहले ऊपर वाला बीस, फिर ये वाला, फिर ये वाला, फिर ये वाला, फिर ये वाला। आप हमेशा एक हिस्सा ट्रेनिंग के लिए रखें, टेस्टिंग के लिए रखें और बाकी चार हिस्से ट्रेनिंग के लिए। फिर अगला हिस्सा आप ट्रेनिंग के लिए रखें, टेस्टिंग के लिए सॉरी, और बाकी चार जो हैं वो आप रख लें किसके लिए, ट्रेनिंग के लिए। So this is called K fold cross validation, या इसको हम बोलते हैं क्रॉस वैलिडेशन। क्रॉस वैलिडेशन इसको हम क्यों ऐसे बोलते हैं कि आप डेटा को डिफरेंट छोटे छोटे हिस्सों में तकसीम कर लें, जो आपने फाइनल एटी ट्वेंटी की रेशो बनानी है, ट्वेंटी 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 के पांच हिस्से बना लें, यानी कि बीस परसेंट डेटा के, और उसको बार बार चेक करें कि किस डेटा पे कैसी परफॉर्मेंस आ रही है। इसको बोलते हैं कि आप सेम मॉडल को डिफरेंट सबसेट ऑफ डेटा पे ट्रेन करते हैं। इससे क्या होता है, आपके मॉडल की एक्यूरेसी अच्छी भी हो सकती है और बुरी भी हो सकती है और ऑन एन एवरेज आपको ऑप्टिमम एक्यूरेसी मिलेगी। अब इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी? क्योंकि जब आपने डेटा प्री प्रोसेसिंग की, हो सकता है ऊपर वाला अस्सी फीसद डेटा आपने सही कर लिया हो, नीचे वाला बीस ठीक ही ना हो, तो इस वजह से आप क्रॉस वैलिडेशन करके ये वाली एरर को रिमूव करते हैं कि डेटा की सिलेक्शन में बायसनेस तो नहीं आ रही। This is why we use cross validation on step eight. जब आप क्रॉस वैलिडेट करते हैं चीज़ों को, फिर आप अपना फाइनल मॉडल जो है उसे सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। इसको बोलते हैं नंबर नाइन मॉडल फाइनलाइजेशन। आप मॉडल को फाइनलाइज करते हैं। मॉडल को फाइनलाइज करने के बाद अगर आपके पास सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस दे रहा है, आप उसको एक डेटा पे टेस्ट करें, दूसरे पे करें, तीसरे पे करें, चौथे पे करें, मल्टीपल डेटा सेट पे उसे परफॉर्म करके चेक करें, मल्टी डेटा वैलिडेशन। तो आप डिफरेंट डेटा पे इसको टेस्ट करें। टेस्ट करने के बाद जब आपके पास मॉडल फाइनल हो जाए, जब बहुत अच्छा मॉडल परफॉर्म करने लग जाए, then you go into the step number ten, deploy the model. Deploy the model. उस मॉडल को आप डिप्लॉय कर सकते हैं inside an app, mobile app हो सकती है वो, वेब ऐप हो सकती है, वेबसाइट हो सकती है, सॉफ्टवेयर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। जैसे अडोबी फोटोशॉप के सॉफ्टवेयर्स हैं या एक्सेल के अंदर ai आ रही है, चैट जीपीटी डिफरेंट जगहों पे यूज़ हो रही है, वो आप डिप्लॉयमेंट में यूज़ करते हैं, जिसके लिए आपको फ्रंट एंड बनाना पड़ता है, वेबसाइट डेवलपर से बात करनी पड़ती है, आपकी कंपनी के बड़े जो फ्रंट एंड डेवलपर या बैक एंड डेवलपर्स होते हैं उनसे मिलके आप एम एल ओप्स पे काम करते हैं, ठीक है। इसको बोलते हैं Machine Learning इन ऑपरेशंस, ठीक है। यानी कि Machine Learning को आप ऑपरेशन के अंदर ले जाएं, और ऑपरेशन का मतलब ये है कि जब आप मॉडल को डिप्लॉय करें, इसको बार बार रीटेस्ट भी करें, अपडेट भी करें और वर्जनिंग भी इसकी कंट्रोल करें। ये क्यों होता है आपको भी पता है, जब चैट जीपीटी नया नया आया था 3.5 वर्जन था उसका, ठीक है। फिर उसके बाद 3 पॉइंट, सॉरी मेरी जो टैबलेट है आज कोई मसला कर रही है, इस वजह से ये हैंकी फैंकी सी चल रही है। 3.5 वर्जन था उसका। फिर जीपीटी 3.5 को उन्होंने 4 में कन्वर्ट किया। अब रिसेंटली इनका 4 टर्बो भी आ गया है इन A P I, <coughs> sorry, A P Is के अंदर। So you need to be very careful. आपने क्या करना है, टेस्ट करना है, अपडेट करना है और मॉनिटर करना है मॉडल को, ठीक है। नया डेटा आता जाए और मॉडल अपडेट होता जाए, वरना नोकिया वाला हाल होगा। आपको भी पता है अगर आप पुराने मॉडल को ट्रेन करके बैठे हुए हैं और दुनिया में आपने अपनी ऐप को छोड़ा हुआ है कि चलती जाए चलती जाए चलती जाए, और आज के दौर में क्योंकि एल एल एम मॉडल्स आ चुके हैं, लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स, उसकी बेस पे आपको कोडिंग नहीं करना पड़ती, आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं डिफरेंट चीज़ों से, जैसे चैट जीपीटी है, जेमिनाई आ गया गूगल का नया जो है बार्ट से अपडेट होके, and then we have Claude Anthropic का मॉडल है, there are many models out there जो एल एल एम्स के मॉडल्स हैं। तो अगर आप अपडेट नहीं करते अपनी AI ऐप को या अपने सॉफ्टवेयर को या अपनी जो भी आपने फाइनल डिप्लॉयमेंट की है Machine Learning के मॉडल की, then you can not actually provide the customer satisfaction at the end. तो ये हमारा मेन मकसद होता है। ऑब्वियसली जब आपने इसको डिप्लॉय करना है, you need to know about the market. ये ना हो कि आप मार्केट में डिप्लॉय करके बैठ गए लेकिन इसकी सेल ही कोई नहीं हो रही। एंड कीप इन माइंड, जब आप इसको डिप्लॉय करते हैं, you need to invest in resources. आपको होस्टिंग चाहिए होती है, आपको कंप्यूटेशन चाहिए होती है, आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें चाहिए होती हैं लोगों को फुली अवेयर करने के लिए कि आप इस मॉडल की फुल कैपेसिटी पे इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं, और वो सारा कुछ आता है पैसों से। सो इसका मतलब ये है कि आप सीखने की हद तक तो Machine Learning मॉडल को यूज़ कर सकते हैं और अपने कंप्यूटर की हद तक तो यूज़ कर सकते हैं, but if you want to publish an app तो आपको Machine Learning मॉडल को अच्छे से फाइनलाइज्ड करके इन्वेस्टमेंट लेके एक फाइनल होस्टिंग वेबसाइट के ऊपर या कंप्यूटेशन रिसोर्सेज को यूज़ करके ऐप्स या something like that you have to build. हाँ, कुछ फ्री में रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, जैसे स्ट्रीमलिट का है, वहाँ पे आप वेब ऐप को ऐसे डिप्लॉय कर सकते हैं मॉडल को ट्रेन करके। स्ट्रीमलिट जो मैं आपको सिखाऊंगा अभी वेब ऐप बनाने का तरीका है, हिरोकू है, फिर there are many other things. आप एक सॉफ्टवेयर बना सकते हैं, आप किसी को भी सॉफ्टवेयर पैकेज भेजें, वो डबल क्लिक करके उसे एक्टिवेट करेंगे and then they can use on their local machine. लेकिन अगर आपने ऑनलाइन किसी चीज़ पे रन करना है, जैसे चैट जीपीटी रन होता है, जैसे ऑनलाइन टूल्स रन होते हैं, तो उसके लिए आपको होस्टिंग चाहिए होगी। और बिलीव मी, अगर आप इन 11 स्टेप्स को अपने माइंड में रखते हैं और आपको एक नई अतरंगी सी ऐप बना देते हैं, you can earn a hell lot of money. नहीं यकीन आता तो गूगल पे जाके लिखिएगा टूल वेबसाइट कितना अर्न करती हैं, और अगर आप Machine Learning टूल बना के वेबसाइट पे डिप्लॉय करते हैं, विच इंशाल्लाह we are going to learn, तो believe me you can earn in thousands of dollars. ये मैं नहीं कह रहा, ये आपकी मेहनत बताएगी आपको करके। रीज़न ये है कि अगर आप मुझे कहेंगे कि मेरा कोर्स पढ़ के आप थाउजेंड डॉलर्स कमा सकते हैं, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कहता, ना मैं कभी आपको कहूँगा। मैं स्किल दे रहा हूँ आपको, आप इसको यूटिलाइज़ करें, आप लाखों कमा सकते हैं, हज़ारों नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों भी कमा सकते हैं। It's totally up to you. ये आपका माइंडसेट है, आप इसको कैसे यूटिलाइज़ करते हैं। तो 11 स्टेप हम इनको दोबारा से एक दफ़ा रिवाइज़ कर लेते हैं, और इन 11 के 11 स्टेप्स को आप अपनी Machine Learning के माइंडसेट में अपने पास रखिएगा। सबसे पहला स्टेप आपने डिफाइन करनी है प्रॉब्लम, ठीक है। Define your problem, number 1, define the problem. Number 2, data collect करें उस प्रॉब्लम के लिए। नंबर 3, डेटा को साफ सुथरा कर लें, और इस पे अच्छा खासा टाइम लगना है, और यही हमारा पहला स्टेप होगा इस कोर्स के हिस्से का, क्योंकि पिछले दो हमने कर लिए हैं। एंड देन नंबर 4 हमारा क्या होगा, चूज़ द मॉडल। जो भी आपने मॉडल चूज़ करना है, चूज़ ए मॉडल और मॉडल्स, मतलब एक, एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। फिर नंबर 5 पे होगा आपका स्प्लिट द डेटा।
जो आपके पास डेटा मौजूद है। फिर आप करते हैं evaluate the model number 6 पे, नंबर 7 पे हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग, नंबर 8 पे ट्रेनिंग प्लस टेस्टिंग, जिसको हम क्रॉस वैलिडेशन भी बोलते हैं कि आप डिफरेंट फोल्ड्स के अंदर डेटा को, अ, सेपरेट कर लें। नंबर 9 आपका मॉडल फाइनलाइजेशन है, जिसमें हम मल्टी डायमेंशन टेस्ट करते हैं डेटा को, फिर आगे चलते हैं। And then number 10 is deploy the model, और इसके लिए आपको इन्वेस्टमेंट चाहिए होती है। अगर आपका आइडिया बहुत बेहतर है तो people are actually ready to give you money, क्योंकि उनको पता है कि चैट जीपीटी जैसे, ओपन ai जैसे करोड़ों डॉलर से भी ज़्यादा कमा रहे हैं। अगर उनकी आप चेक करें ना एक साल की income, you will be astonished by that. फिर आपके पास नंबर 11 होगा retest, update and monitor the model. ये आपके सामने जो Machine Learning के जो फ्लो है वो मैंने आपको बता दिया है। हम इस सारे के सारे फ्लो को इंशाल्लाह अडेप्ट करके चलाने वाले हैं और हम देखेंगे कि किस तरीके से हम ये सारे के सारा काम कर सकते हैं। यहाँ तक आपको समझ आ गया है तो एक लाइक तो बनता है वीडियो पे, लाइक भी बनता है, आपका कमेंट भी बनता है कि आपने सीखा क्या इस वीडियो में, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर दें।